हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आज हम आपके साथ एक वीडियो शेयर करने जा रहे हैं जिसमें हम एक गले का डिज़ाइन बनाएंगे और वही डिज़ाइन हम बाजू में भी बनाएंगे। और गले में हम फ्रिल का डिज़ाइन बना रहे हैं, स्लीव के अंदर भी हम फ्रिल का डिज़ाइन बनाएंगे। ये मेरे पास मैचिंग सूट है, जैसे हमारी शर्ट का कलर थोड़ा लाइट है और जो हमारा नीचे बॉटम है वो हमारा थोड़ा डार्क कलर का है, तो इसमें ये डिज़ाइन बनेगा। ये बहुत ही प्रीटी लगता है बना हुआ। तो इसके लिए चलो शुरू करते हैं कैसे हमने इसको बनाना है। और एक चीज़ और है कि जो हम गला बनाएंगे उसमें हम बुकरम का यूज़ बिल्कुल नहीं करेंगे। बिना बुकरम के हम सिंपल cutting करके गला बनाएंगे। बहुत इजी होता है इसे बनाना। यहाँ पे हमने गले की चौड़ाई कट कर ली है पौने तीन इंच और जो गले की लंबाई है वो हमने कट कर ली है साढ़े सात इंच। वो आपने अपने हिसाब से रखना है, गला आप कितना चौड़ा पहनते हो और कितना लंबा पहनते हो। ये जो ये स्टैंडर्ड साइज़ में है वो बीच का कपड़ा हम यहाँ से हटा देते हैं। अब यहाँ पे हमने डिज़ाइन बनाना है। डिज़ाइन बनाने के लिए हमने इस तरह की पट्टी ली है, ये कपड़ा लिया है हमने, डबल में इसको कर लिया है पहले। तो इसकी चौड़ाई मैं आपको बता देती हूँ। इस तरह हमने ये तीन इंच के करीब पट्टी ले ली है, डेढ़ इंच फोल्ड हो जाएगा। तो इस पट्टी को हमने डबल में इस तरह फोल्ड करके एक सिलाई लगा ली है। सीधी साइड हमने ऊपर रखनी है और उल्टी साइड अंदर रखनी है। इस तरह हमने सिलाई लगाने के बाद हम इसे पहले फ्रिल बना लेंगे इसकी। इस तरह हमने इसके अंदर प्लेट्स डाल देनी है। पहले अभी शर्ट को साइड में करते हैं और इसके अंदर पहले हम आधे आधे इंच की इस तरह हम फिंगर से आधे इंच अंदर को कर देंगे और इसको सिल देंगे। फिर आधा इंच अंदर को कर देंगे और सिल देंगे। इसी तरह हमने पहले फ्रिल बना लेनी है। इस तरह हमने सारी फ्रिल बना ली है और इसकी साइड से जो अनइक्वल कपड़ा है उसको कट कर देंगे। ये जो कपड़े की लंबाई रहती है, जैसे हमारे गले की जो लंबाई और चौड़ाई है उसको पहले आपने नाप लेना है, उससे चार गुना कपड़ा ज़्यादा ले लें तो उसको फिर आप इस तरह फ्रिल में बना लें। फ्रिल को अब हम गले के ऊपर अटैच करना शुरू करेंगे। सीधी साइड को ऊपर रखना है, वैसे दोनों साइड सीधी है, जो आपको इस तरह आपने क्लियर कर दिया है जिस साइड से, उस साइड हम इसके ऊपर रखेंगे बिल्कुल। अब गले के बिल्कुल साथ साथ रख के हमने इसको सिलाई लगानी है। कपड़े को बिल्कुल खींचना नहीं है, ना ही हमने गले को खींचना है। इजीली इसी तरह सॉफ्ट हाथों से रखकर इसी तरह सिल देंगे। सिलाई हमने पूरे गले में लगा लेनी है एंड तक, जहाँ तक ये पूरा आ जाएगा उसके बाद हम इसको कट कर देंगे। अब फ्रिल लग चुकी है। अब हमने इसके ऊपर एक और पट्टी लगानी है। पहले हमने और पट्टी कट कर लेनी है, डेढ़ इंच की और पट्टी कट कर लेंगे। तो इसके ऊपर से रखकर नीचे की तरफ हमने पट्टी को लगाना होता है। इस तरह पट्टी को हमने सीधा रख लेना है। पट्टी को सीधा रखेंगे और गले को हम उल्टा रखेंगे। अब इसके ऊपर रखकर इसको सिलाई लगाकर जोड़ लेंगे। जो मार्जिन है, जो हमने पहले लिया था, वही मार्जिन पे हमने इस सिलाई को लगाना है। मार्जिन ज़्यादा नहीं बढ़ाना है। गला उल्टा रखेंगे, पट्टी को सीधा रखेंगे। अब हमने ये पट्टी को लगा लिया है। पट्टी लगाने के बाद हमने इसको अंदर की तरफ फोल्ड करना है एक्स्ट्रा कपड़े को, और यहाँ पे पाइपिंग की तरह एक निकाल देना है। पाइपिंग की तरह निकल जाएगी। यहाँ पे पहले हम सिलाई लगा लेते हैं, उसके बाद जो अंदर का कपड़ा होगा उसको हम फोल्ड करके तुरपाई कर देंगे। इसे हम इस तरह रखेंगे और किनारे किनारे पे एक सिलाई लगा लेंगे। अब देखिए इस तरह हमने पाइपिंग निकाल ली है और गले में बहुत ज़्यादा फिनिशिंग आ गई है। अब हमने इसको अंदर की तरफ फोल्ड कर देना है। फोल्ड करने के बाद इसे तुरपाई कर देंगे और ये गला हमारा बनकर रेडी हो जाएगा। अब लीजिए गला हमारा बनकर तैयार हो गया है। इसमें हमने तुरपाई भी कर ली है। बहुत ही फिनिशिंग से ये गला बन गया है। और कई लोगों को दिक्कत होती है बुकरम वाला गला बनाने में, तो यहाँ पे आप बिना बुकरम के इस गले को बना सकते हो और बहुत ही कम समय में ये बनकर रेडी हो जाता है।
अब गला बनाने के बाद बाजू की बारी आती है। बाजू की cutting हमने इस तरह कर ली है और यहाँ पे हमने जो ये निशान लगा लिया है, इसके नीचे का कपड़ा हमारा एक्स्ट्रा है, इसको हमने फोल्ड करना है। जैसे हमने पहले फ्रिल बनाई थी उसी तरह हमने फ्रिल बनानी है। ये कपड़ा सेम उतनी ही चौड़ाई का हमने ले लिया है, इसको डबल कर लिया है। तीन इंच लिया था, उसको हमने डबल कर लिया है। तो अब हमने उसी तरह आधे आधे इंच की प्लेट अंदर दबाते हुए इसको बना लेना है फ्रिल को। उसके बाद फिर हमने जोड़ लेना है। आप देख लीजिए ये डेढ़ इंच है तो तीन इंच था, डेढ़ इंच रह गया है ये फोल्ड करने के बाद। अब हमने सेम इसी तरीके से इसके ऊपर फ्रिल को बनाना है। जो गला बनाया था हमने, वहाँ पे हमने फ्रिल को अलग से बनाया था और फिर बाजू के ऊपर अटैच किया था। यहाँ पे हम साथ ही साथ करते रहेंगे, साथ ही साथ अटैच करेंगे और बीच में ही फ्रिल बनाते रहेंगे। इससे टाइम भी बच जाता है और बहुत ही ईजीली ये बाजू बाजू का डिज़ाइन बन जाता है। इसी तरह हमने पूरी लंबाई में प्लेट्स दबाते जाना है और इसको इस तरह सिलते जाना है। ये हमारी बाजू इस तरह बन जाएगी। सेम इसी तरह हमने दूसरी बाजू का भी डिज़ाइन बना लेना है। पीछे देख सकते हैं आप, बिल्कुल इक्वल प्लेट्स हमने इस तरह डाल ली हैं। अब जो नीचे का कपड़ा बचा है, इस वाले कपड़े को हम ऊपर की तरफ हाफ इंच टर्न करेंगे, फिर दोबारा टर्न करेंगे। इसके ऊपर रखकर हम सिल देंगे। जहाँ पे हमने पहले सिलाई लगाई थी उसी सिलाई के ऊपर एक सिलाई और लगा देंगे। अभी आप सोच रहे होंगे कि ये पट्टी अब नीचे की तरफ दिख रही है, फ्रिल हमारी ऊपर की तरफ है। अभी हम इसको टर्न कर देंगे। टर्न करने के बाद हमने अंदर की तरफ तुरपाई कर देनी है। अब देखिए, अब हमने इसको इस तरह टर्न कर देना है, फ्रिल हमारी नीचे आ जाएगी और यहाँ पे हमने सिलाई लगा देनी है और ये ऊपर की तरफ जाकर इसको तुरपाई कर देंगे। तो इस तरह हमारा ये डिज़ाइन बनकर कंप्लीट हो जाएगा। और फिटिंग की सिलाई लगाएंगे। फिटिंग की सिलाई लगाने के बाद फिर हमने इसको स्लीव को शर्ट के अंदर अटैच कर देना है। आप देख सकते हैं कितना सुंदर ये डिज़ाइन बन गया है। बहुत सिंपल है और यूनिक है और आप भी इसे बना सकते हैं। गले में, बाजू में, घेरे में भी बना सकते हैं और प्लाजो की बॉटम पे भी आप नीचे बना सकते हो ये सेम डिज़ाइन, और पूरे डिज़ाइन का एक सूट बन जाएगा और बहुत ही प्रिटी लगता है ये बना हुआ।
अब सिलाई लगाने के बाद हमने एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर दिया है और अब इस स्लीव को मैं आपको पहनकर दिखा देती हूँ। इसकी जो जैसी लुक आएगी, ये देखिए बाजू को हमने पहन लिया है और आगे से इसकी इस तरह फ्रिल आ रही है। बहुत ही प्रिटी ये हमारा डिज़ाइन बन के तैयार हुआ है। आपको अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आगे हम आपसे मिलेंगे किसी नई वीडियो के साथ, किसी नए डिज़ाइन के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।